Assalamualaikum, मेरा नाम मोहम्मद रेहान है और आप देख रहे हैं pharmacy technician academy YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम patient data और drug data जो हमारे पास कंप्यूटर में स्टोर है उसके क्या फ़ायदे हैं हम ये पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Data in computer based patient record are used in patient care. ज़ाहिर बात है जो हमारे पास रिकॉर्ड है उसे हम पेशेंट की केयर करेंगे। फ्यूचर रेफरेंस में इस्तेमाल हो सकता है, clinical research उस पर हो सकती है, हेल्थ सिस्टम मैनेजमेंट में, हेल्थ सर्विस प्लानिंग में, टोटल क्वालिटी इंप्रूवमेंट में, बिलिंग में, रिस्क मैनेजमेंट में और गवर्नमेंट रिपोर्टिंग में। इन तमाम चीज़ों में जो हमारे पास पेशेंट का डाटा और drug data है वो इन तमाम चीज़ों में हमें फ़ायदा पहुंचाएगा। अब इसके बाद और एडवांटेज दिए हुए हैं कि thousands of patient information is just a click away, यानी कि हज़ारों मरीज़ों की रिपोर्ट आपके पास है सिर्फ एक क्लिक की दूरी पे है। आप जिस भी पेशेंट का डाटा देखना चाहें वो आप देख सकते हैं। हंड्रेड परसेंट सेफ़ है। No one can access your data except authorise person, यानी कि सिर्फ जो ऑथराइज पर्सन है जो कंप्यूटर को ऑपरेट कर रहा है वही उसको देख सकता है। You can analyse the record of all the your patient for presentation and journal. आपके पास जितने पेशेंट आते हैं आप उन पर कोई ट्रायल कर सकते हैं कि फ़लाँ मेडिसन इतने मरीज़ों को दी गई तो उसका इतना अच्छा रिज़ल्ट निकला और क्या रिज़ल्ट निकला, तो ये आप अपनी प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। You can maintain your patient record with detail like diagnosis, treatment, complication और रिज़ल्ट। आप इस तरह भी अपना रिकॉर्ड बना सकते हैं कि आप पहले आपके पास जो पेशेंट आया आपने उसकी क्या डायग्नोसिस की, क्या ट्रीटमेंट की, उसमें कॉम्प्लिकेशन क्या आई और रिज़ल्ट क्या निकला। तो इस तरह से आप उसका पूरा रिकॉर्ड बना सकते हैं। Along with each patient data corresponding photograph, video और x-ray, CT scan, ultrasound और other test reports can also be added. यानी कि हर patient data के साथ आप उसकी तस्वीर भी लगा सकते हैं ताकि आसानी हो, उसकी वीडियो में वीडियो भी लगा सकते हैं और उसकी जो तमाम रिपोर्ट्स हैं वो x-ray, CT scan, ultrasound वो तमाम भी उसमें ऐड कर सकते हैं। We can categorize list of patient on the basis of diagnosis, treatment given, complication and result. आप जो पेशेंट को है वो उसकी बीमारी की टाइप के ऊपर भी कैटेगराइज कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका मिसाल के तौर पे ई एन टी यानी कि नाक कान गले का स्पेशलाइजेशन है आपकी, तो आपके पास तीन तरह के पेशेंट आएंगे, नाक का भी, कान का भी और गले का भी। तो इन तमाम पेशेंट को आप कैटेगराइज कर सकते हैं कि किसकी क्या डायग्नोसिस की गई, क्या ट्रीटमेंट किया गया और उसके क्या रिजल्ट निकले। You can share your data anywhere in the world by using information technology. आप इस डाटा को शेयर भी कर सकते हैं जो कि दूसरे डॉक्टर्स के या मेडिकल स्टाफ के काम आएगा। तो ये इसके कुछ एडवांटेजेस थे। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। किसी किस्म का कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।